गुड मॉर्निंग प्यारे बच्चों, मैं हूँ आपकी एजुकेटर पूर्णिमा सिंह और हम आपकी वर्कशीट नंबर 29 करेंगे, जिसका सब्जेक्ट है Social Science. क्लास आपकी टेंथ है और डेट है 16 सितंबर। नेशनलिज्म इन यूरोप। तो आपने नाइन्थ क्लास में फ्रेंच रिवोल्यूशन पढ़ा था 1789 में जो हुआ था। उसके बाद नेपोलियन आते हैं और वो सिविल कोड को इंट्रोड्यूस करते हैं 1804 में। वियना कॉन्फ्रेंस होती है 1815 में, फिर उसके बाद लिबरल्स के द्वारा रिवोल्यूशन होता है 1848 में, ठीक है। फिर यूनिफिकेशन होता है जर्मनी का। ये टाइम लाइन याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे जब फ्रेंच रिवोल्यूशन बिगिन हुई थी, स्टार्ट हुई थी, तो रिवोल्यूशनरीज ने एक मतलब एक कोलेक्टिव आइडेंटिटी, उससे पहले नेशन नाम की कोई चीज़ नहीं थी, ठीक है। उन्होंने जब एक फ्लैग बनाया, एक कोलेक्टिव आइडेंटिटी बनाई, तो सब लोगों में एक नेशन की भावना, एक नेशनलिज्म की भावना आ गई, ठीक है। तो आ, फिर उसके बाद नेपोलियन ने इंट्रोड्यूस की रिवॉल्यूशनरी रिफॉर्म्स, जिसमें उन्होंने इंट्रोड्यूस किया कि भाई किसी को भी राजघराने में जन्म लेने पर उसको एक्स्ट्रा प्रिविलेजेस नहीं मिलेंगे, आपको अगर कोई जॉब चाहिए तो आपके अंदर क्वालिटी होनी चाहिए, ठीक है। In the administrative field which is known as a civil code. तो जो ये रिफॉर्म्स लेकर आए, रिफॉर्म्स मतलब जो ये सुधार लेकर आए, रिफॉर्म्स का मतलब होता है सुधार, जो ये सुधार लेकर आए नेपोलियन, तो इन्होंने नाम दिया इसका सिविल कोड ऑफ 1804। और उन्होंने ये भी कहा नेपोलियन ने कि मेरे जो मैंने युद्ध लड़े हैं वो मेरे यादगार चीज़ नहीं रहेगी, बल्कि जो मैंने कोड बनाया है वो एक हिस्ट्री है। Further, the idea of national unity in the earlier 19th century, Europe closely allied to the ideology of liberalism. और उसके बाद फिर यूरोप लिबरलिज्म की तरफ चला गया। अब बात करते हैं सिविल कोड 1804 के क्या फीचर थे। एक तो अबोलिशन ऑफ, अबोलिशन मतलब कि हटा देना privileges based on the birth, कि भाई आप राजघराने में पैदा हुए तो आपको कोई एक्स्ट्रा सुविधाएँ मिलेंगी, वो चीज़ का अबोलिश कर दिया गया, उसको हटा दिया गया। सभी को लॉ के आगे इक्वलिटी दी गई, ठीक है। एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन वर सिंप्लीफाइड, जो एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन्स थी वो सिंप्लीफाई कर दी गई। फ्यूडल सिस्टम जो था कि भाई आप जो किसान हैं वो खेतों में भी काम करेंगे और घर में भी काम करेंगे, ठीक है, और उसकी ज़मीन भी बोएँगे, तो वो फ्यूडल सिस्टम भी अबोलिश कर दिया गया। पीजेंट्स को फ्री कर दिया गया सर्फडम से और जो मैन्योरियल ड्यूज थे उनके उनसे। Guild restrictions were removed in the towns, guild restriction जो संघ के ऊपर रिस्ट्रिक्शन थी वो भी रिमूव कर दी गई। अब बात आती है फ्रेंच रिवोल्यूशन एंड नेशनलिज्म किस तरीके से होता है। तो एक रूल बेस्ड कॉन्स्टिट्यूशन बन जाता है। आइडिया जैसे कि इक्वलिटी, लिबर्टी और फ्रेटर्निटी, ये, ये आइडिया जो है उभर कर आते हैं। एक नई ट्राई कलर का फ्रेंच फ्लैग बनता है जिससे सब लोग रिलेट करते हैं कि ये हमारे देश का फ्लैग है, जो एक नेशन की, जो एक देशभक्ति की भावना को फ्लेम करता है। Establishment of national assembly, national assembly को बनाया जाता है। Abolish internal import and export taxes and uniform system of weight and measures. सभी जगह एक ही जैसे वेट एंड मेजर्स, जैसे अभी हमारे यहाँ पे किलोग्राम्स ग्राम्स यूज होते हैं, तो सेम उसी तरीके से सेम वेट एंड मेजर्स वहाँ पे यूज होने लगे। ऐसे नहीं कि कोई कोई कुछ यूज कर रहा है, कोई कुछ यूज कर रहा है। तो एक कॉमन चीज बनती गई। French become the common language of nation, और फ्रेंच जो है कॉमन लैंग्वेज बन गई नेशन की। अब बात करते हैं liberal nationalism, political and economic view. Current government by consent, that is the end of autocracy, यानी कि अब राजतंत्र नहीं चलेगा कि भाई कोई एक किसी एक बंदे का राज नहीं चलेगा। गवर्नमेंट जो बनेगी कंसेंट से बनेगी, ठीक है, लोगों की कंसेंट से, लोगों की सहमति से बनेगी। रूल बेस रहेगा कॉन्स्टिट्यूशन पे, एक रूल बुक होगी उसके बेसिस पे कॉन्स्टिट्यूशन का वो रहेगा। Parliamentary form of a government, end of privileges, equality before law, the right to vote but not everyone. यहाँ पे ये चीज़ पॉइंट ध्यान की है कि यहाँ पे अभी राइट टू वोट दे दिया गया लेकिन सभी को नहीं दिया गया। फ्री मार्केट हो गई, अबोलिशन ऑफ अ टैक्सेस, ठीक है। तो चलिए ये तो था आपका लिबरल नेशनलिज्म का, यानी कि देखो अभी हम यहाँ पे पहुंच चुके हैं कि लिबरल नेशनलिज्म कैसा था। तो ये इवेंट्स आपको ध्यान रखने हैं। तो चलिए इसके अब क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं। बच्चों क्वेश्चन आंसर करने से पहले यहाँ पे आ, मैं आपको एक बहुत ही इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन देना चाहती हूँ जो आपके लिए काफ़ी यूज़फुल रहेगी। देखो अनअकैडमी पे अभी एक ऑफर आया हुआ है कि अगर आप नाइन्थ एंड टेंथ का आ, COMBO offer खरीदते हैं तो आप IIT JEE या फिर NEET की प्रिपरेशन करते हैं तो आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ क्लास का सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री में मिलने वाला है, ठीक है। एक्चुअल प्राइसेस जो थे ये इक्यासी हज़ार का था, लेकिन अभी बीस तारीख तक ऑफर चल रहा है तो ये चौंसठ हज़ार पाँच सौ का हो गया है, ठीक है। तो अगर आप डिस्काउंट लेना चाहते हैं तो आप PURNIMA10 कोड लगाना, ठीक है। PURNIMA10 कोड लगाने से आपको एक्स्ट्रा साढ़े छः हज़ार का जो है डिस्काउंट मिलेगा। तो ये साढ़े छः हज़ार भी घटने के बाद आपके अट्ठावन हज़ार समथिंग का हो जाएगा। तो आप देखो सिर्फ अट्ठावन हज़ार में आपको चार साल का सब्सक्रिप्शन मिल रहा है, IIT JEE की प्रिपरेशन हो रही है, तो बहुत ही बढ़िया आपका ये ऑफर है, आप इसको ले सकते हैं। मैं तो ये कहूँगी कि ले लो, क्योंकि अगर आप ट्यूशन भी पढ़ने जाते हो तो ट्यूशन सिर्फ एक साल के ट्यूशन के ही इतने रुपए हो जाते हैं। यहाँ तो बात हो रही है कि चार साल में आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, ठीक है। लाइव क्लासेस मिलेंगे, स्ट्रक्चर्ड कोर्स मिलेगा, आप टेस्ट सीरीज दे सकते हैं, लाइव क्विज दे सकते हैं फ्री में, मतलब अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाएगा आपको अनअकैडमी का चार साल के लिए, ठीक है बच्चा। तो ये बहुत ही अच्छा ऑफर है, आप खरीद सकते हैं। ध्यान रहे कि आपको PURNIMA10 कोड यूज़ करना है, जिससे आपको साढ़े छः हज़ार रुपये की छूट मिलेगी, ठीक है। तो चलिए अभी हम करते हैं यहाँ पे आपके क्वेश्चन आंसर्स को। और ये ऑफर भी इसलिए वैलिड दिया जा रहा है क्योंकि ये टीचर्स मंथ है। यहाँ पे एक्चुअल प्राइस दिए हुए हैं, ऑफर प्राइस दिए हुए हैं। इसके लिए लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में है, कोड आप यूज़ करेंगे PURNIMA10, ठीक है बच्चा। तो चलिए यहाँ पे अभी इसके क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं, ठीक है। Explain the feature of a civil code of 1804। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपका, आने वाला ही आने वाला है। Abolition of all privileges based on the birth, ठीक है। Equality before law and secure the right to property. Administrative division were simplified, feudal system was abolished, peasants were freed from serfdom and manorial duties, guild restriction were removed. Second question है, how did French Revolution strengthen the idea of strengthen the sorry कि मजबूत कैसे किया उसने आइडिया को, क्योंकि लिबर्टी, इक्वलिटी और फर्टर्निटी जैसे आइडियाज ने डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट को बनाने में हेल्प की, जिसने नेशनलिज्म को और स्प्रेड किया। The French revolutionary declared French as a common language of France and martyrs were celebrated, यानी कि जो शहीद थे उनको सेलिब्रेट किया गया। Oaths were taken on the name of the nation, oaths ली गई नेशन के नाम पर। Mention the feature of a liberal nationalism के क्या-क्या फीचर थे। Liberal nationalism stood for many things: individual freedom, equality before law, representative of a government and constitution, as well as the inviolability of private property. Liberal nationalist, uh, nationalist in the economic sphere. तो liberalism stood for freedom of a market. Liberalists want a unified economic territory. A custom union from Prussia that was joined by many German states removed all tariff and reduced the currency from 30 to 30 to 2. सिर्फ दो currencies रह गई। Which idea of the French Revolution impressed you the most? देखो, I liked all the ideas of a French Revolution, but the idea of equality is which I like the most because it stops inequality. ठीक है बच्चा, तो ये थी हमारी आज की वर्कशीट। आई होप सो आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अगर अच्छे से समझ में आ गई है तो ज़रा वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को कर दो subscribe. Thank you, have a nice day, may God bless you.